नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel M T Gyan Ganga में। दोस्तों, अगर आप अपनी life में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको हर रोज कुछ न कुछ नया सीखने को मिलता है जो आपको कहीं ना कहीं काम जरूर आएगा। दोस्तों, आज का प्रसंग है कि अगर आपकी आंखें खास रात के एक से तीन बजे के आसपास खुलती है तो ये वीडियो देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अब आप सोचते होंगे कि भला ये कैसे हो सकता है। दोस्तों, वैसे तो ये दुनिया रहस्यमयी बातों से भरी पड़ी है जिसमें से हम अभी तक नाम मात्र ही जान पाए हैं, लेकिन एक ऐसा रहस्य जो हर इंसान के साथ कभी ना कभी जरूर होता है, लेकिन आज तक इसे कोई नहीं जान पाया। इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि आखिर रात्रि के करीब एक से तीन बजे तक का समय अशुभ समय क्यों माना जाता है, क्यों इस समय आंखें खुलने पर नकारात्मक ऊर्जा और डर का एहसास होता है, आखिर यह समय किसका होता है। आपको बता दें कि यदि आप एक से तीन बजे के बीच अचानक उठते हैं या जागते हैं तो कोई चीज आपको भावनात्मक रूप से परेशान कर सकती है। आपके शरीर में बनने वाली सकारात्मक ऊर्जा भी इससे प्रभावित हो सकती है। तो ऐसे में जानते हैं रात में आखिर एक से तीन बजे का समय अशुभ क्यों माना जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं और ऐसा क्या है इस समय में आइए जानते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर कर देना, जिससे हमारा हौसला बन सके। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। दोस्तों, आपको बता दें, आधी रात के समय में ना ही किसी देवी देवता की पूजा की जाती है, ना ही कोई शोर शराबा होता है और न ही मंदिरों के दरवाजे खुले होते हैं। इसी कारण यह समय नकारात्मक ऊर्जा के लिए बहुत ही शक्तिशाली होता है। इस समय में यह ऊर्जा सौ गुना शक्तिशाली हो जाती है और इसी समय में सिद्धियां प्राप्त करने के लिए तांत्रिक कई प्रकार की साधना करते हैं, जिसमें बलि देना और गुप्त साधना करना, किसी वास्तु को मंत्रों के द्वारा प्राप्त करना आदि। तंत्र विद्या के अनुसार रात्रि के एक बजे से तीन बजे तक साधना या दी हुई बलि सबसे ज्यादा फलीभूत होती है, इसलिए एक तांत्रिक के लिए यह समय बहुत मायने रखता है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए ऐसा माना जाता है कि इस समय ज्यादातर शैतानी शक्तियां ब्रह्मांड में घूम रही होती है और इसीलिए तांत्रिक के लिए यह समय बहुत ही शुभ माना जाता है। लेकिन यह समय आपके लिए बहुत ही खतरनाक है। और वही फिल्मों में भी आपने देखा होगा कि आधी रात का समय इतना खराब होता है, उसमें एक से तीन बजे के आसपास ही घड़ी रुक जाती है, जिसके बाद बुरी घटनाएं होती है। वहीं तीन की संख्या को भी अशुभ माना गया है।
दोस्तों, कई बातों से आपको सावधान रहना चाहिए। रात में सोते समय भूत प्रेत आत्माओं की बातें कभी न करें। ऐसे समय में कभी भी आप उठे तो या जब बाहर जा रहे हो तो चौराहे से बचकर निकले और ऐसे स्थान पर न जाएं जहां पर किसी की बलि दी जाती हो या जहां भूत बाधा भगाने का दावा किया जाता हो या नदी पुल या सड़क पर हो या किसी जंगल से गुजरते हो तो या फिर अचानक से रात के 3 बजे नींद खुल जाए तो ऐसे समय में अपना काम करके भगवान का स्मरण जरूर करें, क्योंकि यह समय इतना शक्तिशाली होता है कि हमारे दिमाग में न चाहते हुए भी नकारात्मक शक्तियां प्रवेश कर लेती है, जिसका हम कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह समय होता ही उनका है। लेकिन दोस्तों, इसका मतलब यह भी नहीं है कि आप घर पर सो रहे हैं और आपकी नींद करीब 1 से 3 बजे के बीच खुल जाती है तो आपके साथ ऐसा ही होगा, क्योंकि घर एक मंदिर है और मंदिर में ऐसी घटनाएं नहीं होती है। लेकिन कुछ जगह ऐसी है जहां पर इस समय ये सब गतिविधियां होती है, जैसे खंडहर, कब्रिस्तान, नदी, चौराहा, सुनसान जगह, पुरानी हवेली, अनजान जगह या इनके आसपास की जगह पर यह सब कुछ होता है। अगर रात्रि के इस समय आपकी आंख खुल भी जाती है तो भगवान का स्मरण जरूर करना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले एक और वीडियो में। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों को शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। धन्यवाद। जय श्री राधे राधे।